नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट और दोस्त एस. के. यादव एक बार फिर से आज इस नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। मैं बात करने वाला हूं PM Vishwakarma Yojna के बारे में, जहां पर हमारे बहुत सारे साथी अब भी बहुत सारी प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। सबसे मेन प्रॉब्लम क्या है, मैं एक बार जल्दी से आपको अपने पोर्टल पर लेकर चलता हूं और एक बार डिस्कस करने का प्रयास करते हैं कि आप कहां पर क्या चीजों की प्रॉब्लम्स जो है फेस कर रहे हैं, राइट। चलिए, मेरी स्क्रीन आपके सामने विजिबल है। मैं जल्दी से चलता हूं अपने लॉगिन पोर्टल में। यहां पर हमारे बहुत सारे साथियों का कंसेंट है कि सर हम डीम रेडी हमें दिखा रहा है, लेकिन हम आगे उसमें कुछ भी नहीं कर पा रहे। सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज आपको क्या करनी है, चेक करना है कि आपकी पेमेंट वाकई में हुई है या नहीं हुई है। कुछ टेक्निकल सर्वर के एरर की वजह से जो है ना, पर्टिकुलरली यहां पर दिखाता है कि भाई आपका अ, जो है पेमेंट डीम रेडी दिखाएगा आपको ऑप्शन, राइट, लेकिन आपका जो है पर्टिकुलरली वो रेडी होता नहीं है, राइट। पहले आपको ये वेरीफाई कर लेना है कि हमारा पेमेंट हुआ भी है या नहीं कटा है अभी। तो काफी जो हमारे साथी हैं वो इस वजह से भी परेशान हैं कि उनको यही पता नहीं है कि डीम रेडी दिखा रहा है तो हम आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे, क्योंकि ऑलरेडी आपकी सर पेमेंट नहीं हुई है। क्या करना है उसके लिए ध्यान दीजिएगा, आप अपने इस पोर्टल को नीचे स्क्रॉल कीजिए। अगर आप स्क्रॉल नहीं कर पा रहे हैं that means कि आपका पेमेंट नहीं हुआ, पहली बात। दूसरा, अगर आप स्क्रॉल कर पा रहे हैं तो लास्ट में आप आएंगे यहां पर पेमेंट हिस्ट्री पर, राइट। पेमेंट हिस्ट्री पर जाना है आपको और आपको चेक कर लेना है कि आपकी ये जो पेमेंट हिस्ट्री यहां पर बता रहा है, यहां पर पर्टिकुलर ऑर्डर या पेमेंट आईडी के अंदर आपका कोई पेमेंट दिखा रहा है, ट्रांजैक्शन आईडी कोई शो कर रहा है या नहीं कर रहा है, इनवॉइस नंबर में कुछ आपका डाटा शो कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर ये चीजें आपकी ओके दिखा रहा है that means कि आपका पेमेंट हो चुका है, राइट। अगर अब बहुत सारे साथी होंगे जो कहेंगे सर हमारा पेमेंट कट ही नहीं पा रहा, वही दो तीन दिन प्रॉब्लम, दो तीन दिन वाला जो अपडेट का प्रोसेस दिखा रहा है, तो ये सर्वर के एंड पर प्रॉब्लम है। आप प्लीज या तो वेट कर लीजिए या फिर आप जो है रैंडमली उसको बराबर ट्राई करते रहिए और कोशिश कीजिए कि आप जो है सर्वर जब, क्योंकि इस पोर्टल पर ज्यादातर रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं, पीएम विश्वकर्मा में लोग अपने अपने जो है रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो सर्वर बिजी रहता है। कोशिश कीजिए आप मिडनाइट आधी रात के समय पर जो है ना, जब सर्वर free होते हैं उस समय आप उसको ट्राई कीजिए पेमेंट्स को, तो आपका पेमेंट हो जाएगा। अब आपका अगर पेमेंट हो चुका है डीम्ड रेडी का ऑप्शन आपके पास अगर आ रहा है तो उसके बाद का आपका स्टेप क्या होता है? बहुत सारे साथी यहाँ गलती करते हैं, आपको वो गलती नहीं करनी है। सबसे पहला काम आपका क्या रहेगा, आप यहाँ पर सबसे पहले आएँगे एड ए ट्रेनिंग सेंटर पर, राइट। यहाँ पर आपको पर्टिकुलर एक ही ऑप्शन दिखाएगा एक्सेलरेशन एंड एफिलिएशन का, राइट। यहाँ पर आने के बाद नीचे आप करेंगे पीएमकेवीवाई गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंट, आपको सेलेक्ट करना है नॉन गवर्नमेंट। अगर आप गवर्नमेंट एंटिटी हैं तो गवर्नमेंट को सेलेक्ट करेंगे, राइट। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पर्टिकुलर आपको अपने ट्रेनिंग पार्टनर का नाम, अपने ट्रेनिंग सेंटर का नाम, टीपी का नाम, आपके संस्था का नाम हो गया ऑलरेडी। यहाँ पर अपने ट्रेनिंग सेंटर का नाम डालना है, ट्रेनिंग सेंटर का एड्रेस डालना है, ट्रेनिंग सेंटर का landmark, pin code, state, right, district, आपका ब्लॉक, विलेज, पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी लगेगी आपकी, वो आपको सेलेक्ट करना है। जियो लोकेशन यहाँ पर टैग करना बहुत ज्यादा जरूरी हो गया, राइट। तो जियो लोकेशन आपको यहाँ पर टैग कर देनी है। एड्रेस प्रूफ के अंदर आप अपने सेंटर का बैंक स्टेटमेंट, जिस नाम से भी आपका सेंटर उस, उसका बैंक खाता आपने अगर ऑपरेट कर रखा है उसके बैंक स्टेटमेंट लगा सकते हैं। अगर आपके पास रेंट एग्रीमेंट है आप रेंट एग्रीमेंट लगा दीजिए। आपके पास इलेक्ट्रिसिटी बिल है आप इलेक्ट्रिसिटी बिल लगा दीजिए। आपके पास जो भी अदर डॉक्यूमेंट यहाँ पर जो दिए गए हैं उन डॉक्यूमेंटेशन में जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर जो है सबमिट कर देना। अब कुछ लोग कहेंगे सर सेंटर हमारा नहीं, हम किसी और के सेंटर पे वर्क करवा रहे हैं, तो उस सेंटर से आपका एग्रीमेंट हुआ होगा, एमओयू साइन हुआ होगा कोई, तो वो एमओयू यहाँ पर लगा दीजिए, राइट। चलिए जी, फाइल साइज पांच एमबी से ज्यादा नहीं रखना और ध्यान रखिएगा जब भी आप फाइल साइज यहाँ पर अपलोड करेंगे, एक गलती और होगी आपसे कि आप अपने फाइल के नेम में स्पेस मत यूज कीजिएगा, राइट। तो आपको इजी प्रोसेस में कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर आपका सिंगल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट में आपकी, आपकी जो पर्टिकुलर डिटेल है वो कंप्लीट करनी है, ठीक है। आपका जो भी ऑथराइज पर्सन है उसकी डिटेल डाल दीजिएगा, ईमेल एड्रेस डाल दीजिएगा, मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा, उस पर एक जो ओटीपी जनरेट होगा और वो एड ऑन हो जाएगा, राइट। उसके बाद उस पर्टिकुलर सेंटर का कौन हेड है, उसका ईमेल एड्रेस क्या है, उनका मोबाइल नंबर क्या है, ये तीनों चीजें आपको यहाँ पर ऐड करनी है, राइट। और फिर आपको यहाँ पर जो है choose द training centre type में आपको वही नॉन गवर्नमेंट ऑलरेडी जो यहाँ पर सिलेक्टेड है जो आपने पहले सेलेक्ट किया था, राइट। यहाँ पर I agree पर क्लिक कर देना है और इसको जो है सबमिट कर देना है, ये ध्यान रखिएगा। ये आपको प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है। जब इस प्रोसेस को आप कंप्लीट कर लेते हैं, राइट, तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जब अपने डीम रेडी यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आप जरा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर व्यू ट्रेनिंग सेंटर्स पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर अगर आपका जो आ, सेंटर है वो अपडेट हो जाए, जब वो उसका स्टेटस जो है पास्ट हो जाए, क्योंकि इसका एक पर्टिकुलर वेरिफिकेशन होती है, अगर फिजिकल वेरिफिकेशन होगी तो उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा, राइट। आपका जब स्टेटस यहाँ पर वेरीफाइड या एडिट दिखा दे आपको, ठीक है जी, तो उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप प्रोसेस करना है। क्या करना है, जब यहाँ पर सेंटर ऐड हो चुका हो उसके बाद, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, सबसे पहला काम क्या है, सेंटर को अपडेट करना। सेंटर अपडेट करने के बाद फिर आपको आना है इसके नीचे माई स्कीम्स या प्रोग्राम पर, राइट। यहाँ पर माई स्कीम्स के अंदर जाकर, राइट, यहाँ पर आप देखेंगे आपके पास तीन ऑप्शन मिलेंगे, अप्रूव्ड, अप्रूवल इन प्रोग्रेस और रिजेक्शन या पेंडिंग। अभी आपके तीनों यहाँ पर आप देख रहे हैं, तीनों ब्लैंक है, ना तो कोई अप्रूव्ड है, ना कोई अप्रूवल इन प्रोग्रेस है और ना ही कोई रिजेक्टेड या पेंडिंग है। अब हमारी बहुत सारी संस्थाओं ने गलती क्या कर दी है, इस स्टेप को पहले कर दिया है जबकि सेंटर ऐड नहीं किया अभी तक, इसलिए वो स्टक ऑफ हो गए हैं, अटक गए यहीं पर, राइट। ये गलती आपको नहीं करनी। सबसे पहले आपको सेंटर अप्रूव करना है, सेंटर आपका अप्रूव हो जाए उसके बाद यहाँ पर आकर आपको जो है अप्लाई स्कीम पर क्लिक करना है। अब यहाँ भी बहुत सारे साथियों ने गलती कर रखी होंगी। अगर पहली बात तो ट्रेनिंग सेंटर ही ऐड नहीं किया होगा, और ट्रेनिंग सेंटर ऐड ना करके अगर डायरेक्टली स्कीम ऐड कर रखी है तो क्या कर रखा उन्होंने, सबसे पहले पहले नंबर वाली को ही जो है ऑप्ट कर लिया, या फिर जो है तीनों को ऑप्ट करके, तीनों को ऑप्ट करके जो है अप्लाई पर सेलेक्ट कर दिया। गलत। क्या करना है आपको, सबसे पहले लेना है पीएमवीके यानी कि पीएम विश्वकर्मा योजना का बेसिक स्किलिंग। अभी योजना नई नई स्टार्ट हुई है, राइट, तो यहाँ पर अभी बेसिक प्रोसीजर ही चल रहा है। जब तक बेसिक वाले लोगों के रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होंगे, उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होंगी, उसके बाद आएगा एडवांस स्किलिंग का ऑप्शन, राइट। और जब बेसिक और एडवांस से व्यक्ति गुजर चुका होगा उसके बाद सरकार देगी आपको पीएम विश्वकर्मा स्किल असेसमेंट का ऑप्शन। मेरे बहुत सारे साथियों ने पहले से ही स्किल असेसमेंट को ही ऑप्ट कर रखा है, गलती कर रखी है। यहां पर क्या करना है आपको, पीएम वीवाई बेसिक स्किलिंग पर जाना है और यहाँ पर इसको कर देना है ऐड प्रोजेक्ट में। जैसे ही आप ऐड प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये ऑप्शन खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपका बैच साइज आएगा, मिनिमम बैच साइज क्या रहेगा आपका, मैक्सिमम बैच साइज क्या रहेगा, ऑलरेडी सेट होते हैं पॉइंट्स, ठीक है जी। इनको आप जो है चेक कर लीजिएगा। आपको कब से आपकी एग्रीमेंट डेट है, राइट, यानी कि उस पर्टिकुलर सेंटर का जो भी आपको जब अप्रूवल मिलता है तो वहाँ पर डिटेल्स मिलेंगी आपको ये, तो अपनी जो है डेट डाल दीजिएगा, राइट, एग्रीमेंट डेट क्या है उसकी, राइट, आपके प्रोजेक्ट ड्यूरेशन क्या मिली हुई है आपको या कितने दिनों का आप प्रोजेक्ट ले रहे हैं वो आपको यहाँ पर डाल देना है। इंप्लीमेंटिंग एजेंसी आपका ऑलरेडी यहाँ पर नाम मिलेगा सही। Then after आपका टोटल Funding या टारगेट, ठीक है जी, यहाँ पर आपको अपने टोटल Funding का टारगेट जो अलॉट हुआ है वो यहाँ पर मेंशन कर देना है, ठीक है जी। बाकी की सारी जानकारी यहाँ पर फिलिंग है। उसके बाद सेकेंडरी एसपीओसी नंबर यानी कि सेकेंडरी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट के लिए आपको यहाँ पर किसी और व्यक्ति का या उस सेंटर वाले व्यक्ति का नंबर यहाँ पर जो है मेंशन कर देना, मेल आईडी मेंशन कर देनी है और ईमेल एड्रेस मेंशन कर देना, और इसको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद बाकी के जो ऑप्शंस है वो आपके सामने खुलते जाएँगे, उसके हिसाब से स्कीम को पहले ऐड कर लीजिएगा, राइट। तो सबसे पहला पॉइंट आपका क्या रहेगा, ध्यान दीजिएगा। अगर आपका डीम्ड रेडी है ऑप्शन तो उसके बाद सबसे पहले आप अपने सेंटर्स को आप जो है अलॉट करें। कोशिश कीजिए एक बार में आप सारे सेंटर्स को अलॉट करने का कोशिश मत कीजिए, पहले एक सेंटर को आप वहाँ पर जो है एनलिस्ट कीजिए, जब वो आपका अप्रूव्ड हो जाए उसके बाद स्कीम्स को सेलेक्ट कर लीजिए। पहली एक स्कीम आपकी एड ऑन हो जाएगी, उस पर वहाँ पर जो है आपको सेंटर पे टारगेट अपना एलोकेट हो जाएगा। Is that clear?
उसके बाद मान लीजिए आपका कोई और सेकेंडरी सेक्टर है, सेंटर है, तो उसको आप फिर बाद में ऐड कर देंगे। स्कीम आपकी ऑलरेडी एडेड है ही सही, वहाँ पर जैसी वो एलोकेट होगी उसका टारगेट जो है फिर आप यहाँ से जो है अप्लाई कर पाएँगे। तो ये गलतियाँ जिस भी साथी ने कर रखी हैं, प्लीज ये गलतियाँ मत दोहराइएगा। आपको एक स्टेप वाइज प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। अगर आपका पोर्टल डीम्ड रेडी दिखाता है तो आप सबसे पहले अपने ट्रेनिंग सेंटर को ऐड करें, उसके बाद अपनी स्कीम को ऐड करें, राइट। और जिन साथियों की पेमेंट्स नहीं हो पा रही हैं, मैं फिर से आपसे बताना चाहूंगा कि पोर्टल में जो है प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि इसकी एक पर्टिकुलर डेट भी दी गई थी। अगर उस डेट के हिसाब से हम चले तो हम ऑलरेडी लेट हैं। हालांकि उसके बंद होने से संबंधित कोई नोटिफिकेशन हमारे पास अवेलेबल नहीं है, लेकिन आ, कुछ पेमेंट जो है अभी भी चल रही हैं। इस मंथ में भी बहुत सारे साथियों ने पेमेंट की है, काफ़ी सारे साथियों की हम लोगों ने पेमेंट प्रोसेस की है। तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा, वेरीफाई कर लीजिएगा, राइट। और जिस हिसाब से आपको लगे बेटर कि आपका कन्वीनियंट टाइम जो है, आप मोस्टली जो है प्रयास कीजिए जब सर्वर्स free हो उस समय आप उसको जो है पेमेंट पर डालिए। अदरवाइज जो है संबंधित साइट पर जो है आपको कॉन्टैक्ट के भी ऑप्शन दिए गए हैं, वहां से आप उन टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उन्हें बता सकते हैं अपनी प्रॉब्लम को कि सर हम इतने दिनों से जो है इसको फेस कर रहे हैं और हमारे साथ ये समस्या आ रही है, तो वो लोग आपकी हेल्प करेंगे। तो इस संबंध में प्लीज आप मुझे कोई भी फोन ना करें। बहुत सारे साथी मुझे फोन करते हैं कि सर हमें टारगेट कितने का मिलेगा, हमें पैसे कितने मिलेंगे। ये सारा डिपार्टमेंटली वर्क है जो कि आप डिपार्टमेंट से समझेंगे। इस पर्टिकुलर जो है PM Vishwakarma Yojna की गाइडलाइंस को आप ध्यान से पढ़ लें जो कि साइट पर अवेलेबल हैं। तो प्लीज जिस भी साथियों का जो है सेंटर के पेमेंट कट चुकी है और वो डीम्ड रेडी के ऑप्शन पर अवेलेबल हैं, प्लीज इधर उधर भटकने का प्रयास मत कीजिए, क्योंकि कहीं से भी आप जो है आ, मैंने देखा मेरे बहुत सारे साथी मेरे पास जब आए हैं तो उन्होंने बताया, बोले सर हम यहाँ पर अटक गए, वहां पर देखा तो स्कीम गलत ऐड ऑन कर रखी है, तो अब वो स्टक ऑफ हो चुके हैं, कुछ आगे कर नहीं पा रहे, ठीक है। तो नौसिखिए जो कंसल्टेंट हैं प्लीज उनके चक्करों में आप ना पड़ें। आपको वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी दी जा रही है जिसके माध्यम से आप खुद कर सकते हैं, किसी को कोई पेमेंट देने की आपको आवश्यकता नहीं है। आप Videos को जो है इंस्ट्रक्शंस को फॉलो अप करते रहिए, उसके हिसाब से आगे बढ़ते रहिए, आपको दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आएगी। चलिए मिलते हैं अगली किसी और वीडियो में नई किसी जानकारी के साथ। तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।